इधर muzaffarnagar में उतरे थे कमांडो, उधर hapur में हो गया बड़ा हंगामा। कांवड़ पर किसने थूका, कांवड़ियों का रास्ता किसने रोका, hapur में क्या क्या हुआ। मदरसे के बाहर का ऐसा वीडियो आया सामने, देखकर योगी देंगे तगड़ा आदेश। muzaffarnagar में जब एटीएस कमांडो मोर्चा संभाले खड़े थे, योगी कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा करवा रहे थे। महाशिवरात्रि पर हर तरफ हर हर महादेव के नारे की गूंज सुनाई दे रही थी, तब hapur में बड़ा हंगामा खड़ा हो गया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते ही हड़कंप मच गया। ये वीडियो अभय प्रताप सिंह नाम के यूजर ने अपने ट्विटर पर अपलोड किया है, जिसमें कुछ कांवड़ियों और पुलिस के बीच बहस होती नजर आ रही है। लोग बोल क्या रहे हैं ये साफ समझ नहीं आ रहा, पर पता चल रहा है कि कांवड़ के अपमान से कांवड़िए आक्रोशित है। विश्व हिंदू परिषद के जिला अध्यक्ष सुधीर अग्रवाल के हवाले से आज तक लिखता है, एक कांवड़िए पर मदरसे के सामने थूका गया और चैलेंज किया गया कि हम यही करेंगे, अगर रोक सके तो रोक ले। ऐसे आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाना जो kanwar yatra में विघ्न डाल रहे हैं। ऐसा करने वाले लोग कौन हैं? क्या उन्हें ये नहीं पता योगी का आदेश है कांवड़ियों के रास्ते में नहीं आना है? क्या ये माहौल खराब करना चाहते हैं? hapur के अपर पुलिस अधीक्षक विनीत भटनागर बताते हैं, hapur के तगासराय से कांवड़िए गुजर रहे थे, तभी इसमें शामिल कुछ लोगों ने कहा कि बड़े मदरसे के पास किसी ने कांवड़ का अपमान किया। सूचना मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और सबको समझा बुझाकर शांत किया। जिसने भी ऐसा किया उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। पर यह पहली बार नहीं जब यूपी में इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। सपा सरकार में तो कांवड़ियों के डीजे बजाने तक पर बैन था। योगी का एक बयान सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वो कहते सुने जा सकते हैं कि हेलीकॉप्टर सिर्फ कांवड़ियों पर फूल बरसाने के लिए नहीं दिया, बल्कि कांवड़ियों को अगर कोई नुकसान पहुंचाए तो उसका ऊपर से ही काम तमाम कर देना।
पहले kanwar yatra निकलती थी, ये हमला करते थे, हमला करते थे। अब तो kanwar yatra निकलती है और ऊपर से हेलीकॉप्टर से मैं साथ साथ भेजता हूं, हेलीकॉप्टर को भी देखते रहो, कांवड़ यात्राओं पर पुष्प वर्षा करना। लेकिन अगर किसी ने किसी कांवड़ यात्रा को निर्दोष व्यक्ति को छेड़ना तो ऊपर से उसका काम तमाम कर देना।
हालांकि इस वायरल युग में हम इस बयान की पुष्टि नहीं करते, बस इतना बता सकते हैं कि योगी राज में कांवड़ियों और kanwar yatra दोनों की तस्वीर काफी हद तक बदल चुकी है। अब की सरकार कांवड़ियों के बारे में इतना सोचती है कि वो खाने पीने की दुकान सही जगह से खरीदें, इसका भी ख्याल रखती है। नेम प्लेट जैसा आदेश जारी करती है, जिससे देश भर में सवाल खड़े होते हैं। सुप्रीम कोर्ट इस फैसले पर रोक लगा देती है, लेकिन योगी आदित्यनाथ के इस फैसले का लोग इतना समर्थन करते हैं कि वो खुद ही दुकानों के बाहर नेम प्लेट लगाने लगते हैं, जो ये बताता है कि देश सद्भावना के रास्ते से चलेगा, ना कि इस तरह की हरकतों से। कांवड़ का अपमान करने वाला चाहे कोई भी हो, उसे सजा मिलनी चाहिए। सोशल मीडिया पर कुछ कांवड़ियों के भेष में उपद्रव करने वालों की तस्वीरें भी वायरल हो रही हैं, जिस पर सवाल खड़े हो रहे हैं और उन्हें योगी ने भी सख्त भाषा में समझाया है।
कोई भी पर्व और त्योहार, कोई भी साधना बिना आत्मानुशासन के पूरी नहीं होती है। सुगम और सुरक्षित यात्रा के लिए हमें न केवल अंतःकरण से बल्कि बाहरी रूप से भी उस पूरी प्रक्रिया के साथ लीन होना पड़ेगा। शिवो भूत्वा शिवम यजेत। शिव बनने के लिए शिव जैसी साधना भी चाहिए, उस प्रकार का आत्मानुशासन भी चाहिए, और तब यह कांवड़ यात्रा न केवल श्रद्धा और विश्वास की प्रतीक के रूप में बल्कि आम जन के व्यापक विश्वास की प्रतीक बनकर के उभरेगी, जैसा कि इस समय हम लोग देख रहे हैं।
जो ये बताता है कि योगी का कानून जाति, मजहब या पंथ देखकर काम नहीं करता, बल्कि अपराध की प्रवृत्ति देखकर काम करता है। यात्रा हो या जुलूस, हर किसी को इस देश में शांति से अपने धर्म के पालन करने की आजादी है। फिर ऐसी हरकतें करने वालों को ये बात समझ क्यों नहीं आती? Hapur की इस घटना पर आप क्या कहेंगे? कमेंट कर जरूर बताएं। Bureau report, global Bharat TV.